झारखंड के रांची में चोपन पैसेंजर ट्रेन में बाबा राम रहीम के समर्थकों ने आग लगा दी। ट्रेन की बोगी से एक पर्चा भी बरामद हुआ है। पर्चे में लिखा है, we want justice M S G. Train की बोगी से पेट्रोल और एक काले रंग का बैग भी बरामद हुआ है। डेरा सच्चा सौदा के समर्थकों की हिंसा का असर हिमाचल प्रदेश पर भी पड़ा है। हिमाचल सरकार ने सोलन समेत कुछ शहरों में एहतियातन बस सेवा को बंद कर दिया है। बस और टैक्सियों के बंद होने से सोलन में भारी संख्या में पर्यटक फंसे हैं। हिंसा का असर हिमाचल से होने वाले कारोबार पर भी पड़ा है। दिल्ली, हरियाणा और पंजाब समेत दूसरे राज्यों में सेब, टमाटर जैसे फल और सब्जियों की सप्लाई पर भी रोक लगा दी गई है। नेपाल के प्रधानमंत्री चार दिवसीय भारत दौरे के दौरान आज हैदराबाद में हैं। नेपाल के पी एम शेर बहादुर देउवा आज तिरुपति बालाजी का दर्शन करने जाएंगे। नेपाल के पी एम के आज बिहार के बोधगया भी जाने का कार्यक्रम है। बोधगया में नेपाल के प्रधानमंत्री के सम्मान में बिहार के सी एम नीतीश कुमार ने आज रात्रि भोज का भी आयोजन किया है। रविवार सुबह करीब दस बजे बोधगया मंदिर में शेर बहादुर देउवा पूजा अर्चना भी करेंगे। पटना में कल होने वाली आर जे डी की रैली को देखते हुए पुलिस अतिरिक्त सुरक्षा बरत रही है। शहर के सभी संवेदनशील जगह और चौराहों पर भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है और सी सी टी वी कैमरों से निगरानी की जा रही है। ट्रिपल तलाक केस की एक याचिकाकर्ता इशरत जहां को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद लगातार धमकी मिल रही है। इशरत जहां पश्चिम बंगाल के हावड़ा में रहती हैं। इशरत ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और स्थानीय पुलिस अधिकारियों को पत्र लिखकर अपने और अपने बच्चों के लिए सुरक्षा की गुहार लगाई है। इशरत जहां ने पत्र में लिखा है, जब से फैसला आया है तब से मुझे भला बुरा कहा जा रहा है, मुझे बुरा इंसान बताया जा रहा है। क्या अपने अधिकारों की बात करने से कोई इंसान बुरा बन जाता है? इशरत जहां के पति ने दो हज़ार चौदह में दुबई से फोन पर तीन बार तलाक तलाक बोलकर छोड़ दिया था। बिहार के भागलपुर में एक लड़के ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। परिवार के मुताबिक मृतक लड़के को मोबाइल पर गेम खेलने का जुनून था। पुलिस ने मृतक के मोबाइल को जब्त कर लिया है। पुलिस जानने की कोशिश कर रही है कि कहीं खुदकुशी की वजह ब्लू व्हेल गेम तो नहीं है। बिहार के मुजफ्फरपुर में शहर के अंदरूनी इलाकों में बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए हैं। लोग कमर तक पानी में डूबकर आने जाने को मजबूर हैं। कई इलाकों में लोगों ने नाव भी चलानी शुरू कर दी है। एन डी आर एफ और एस डी आर एफ की टीम को राहत बचाव काम में लगाया गया है। बिहार के मुजफ्फरपुर में बाढ़ में डूब रहे पांच लोगों को एन डी आर एफ टीम ने सुरक्षित बचा लिया। मुशहरी प्रखंड इलाके में दो बकरी और कुछ सामान लेकर पांच लोग नाव से बाढ़ प्रभावित गांव से कहीं सुरक्षित जगह की ओर जा रहे थे। बीच में नाव पलट गई, लेकिन मौके पर तैनात एन डी आर एफ टीम ने सभी को बचा लिया। बिहार के कटिहार में करीब डेढ़ करोड़ की शराब पर बुलडोजर चलाया गया। मुफल्लिस थाना इलाके के छिट्टाबाड़ी में Bihar state beverages corporation limited के दफ्तर में यह कार्रवाई की गई। विदेशी ब्रांड की करीब सत्रह हजार पेटियों को जब्त कर उन पर बुलडोजर चलाकर नष्ट कर दिया गया।
झारखंड के जमशेदपुर में आबकारी विभाग ने एक स्कॉर्पियो गाड़ी से महंगी शराब की पैंतीस पेटी जब्त की है। आबकारी विभाग ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है। विभाग के मुताबिक जब्त की गई शराब की पेटी आर्मी कैंटीन से बाहर बेचने के लिए लाई जा रही थी।